हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Digi Bharat, मैं हूं सोनू कुमार। दोस्तों आज मैं आपके लेकर आ गया हूं एक Android ऐप का रिव्यू, जो कि एक photo editing app है। मैं आपको बता दूं कि आज मैं जिस ऐप के बारे में बात करने वाला हूं वो ऐप काफ़ी यूनिक है, क्योंकि आपने बहुत सारे photo editing app यूज किया होगा, जैसे पिक्सल लैब, फोटोमानिया जैसे बहुत सारे ऐप आपने यूज किए होंगे अपने फोटो एडिटिंग के लिए। लेकिन आज मैं जिस ऐप लेकर आया हूँ आपके सामने, वो ऐप काफ़ी यूनिक है और काफ़ी बेस्ट है, क्योंकि इसमें बहुत सारे टूल्स आपको देखने को मिल जाते हैं एक ही जगह पर, और हर एक इफेक्ट के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा टूल्स देखने को मिल जाता है इस ऐप में, और वो भी बिल्कुल फ्री। इसमें किसी प्रकार का कोई वाटर मार्क नहीं आता। तो इस ऐप का नाम है toolwiz फोटो ऐप। तो इसी ऐप के बारे में मैं आपको डिटेल में इस वीडियो में बात करने वाला हूं, तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो इस ऐप के बारे में आपको कंप्लीट नॉलेज हो जाएगी कि इसमें कौन-कौन से फीचर्स दिए गए हैं और इसमें जो भी टूल्स दिए गए हैं उसको हम किस तरह से यूज करते हैं अपने फोटो एडिटिंग में। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर दबा दें, क्योंकि इसी तरह के वीडियो मैं हमेशा आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज मैं रिव्यू करने वाला हूं एक photo editing app जिसका नाम है toolwiz फोटो। तो चलिए इसको मैं डाउनलोड करता हूं और डाउनलोड करके आपको दिखाता हूं कि इस ऐप में बहुत सारे टूल्स दिए गए हैं, उसको हम किस तरह से इस्तेमाल करेंगे। तो प्ले स्टोर खोलने के बाद आप ऊपर में सर्च करें यहाँ पर toolwiz. जैसा ही यहाँ पे आप toolwiz सर्च कीजिएगा तो toolwiz का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो आप इस ऐप को डाउनलोड कर लें। मैंने इसको पहले से डाउनलोड कर रखा है, तो मैं सीधा इसको ओपन कर देता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि इसका जो फ्रंट लुक है वो कैसा है। तो देख रहे होंगे यहाँ पे हमारा जो ऐप है वो ओपन हो रहा है। ऊपर में आप देख रहे होंगे लिखा हुआ है toolwiz Photos और ये पूरी तरह से ओपन हो चुका है। आप देख रहे होंगे इसके जो फ्रंट पेज है उसके ऊपर आप toolwiz फोटो लिखा हुआ भी देख रहे होंगे। और यहाँ पर आपको बहुत सारे टूल्स देखने को मिल जाता है नीचे की तरफ, जिसमें मैंने आपको बताया ही था कि इस ऐप में आपको बहुत सारे टूल्स देखने को मिलते हैं। तो जैसे कि देख रहे होंगे जो पहला टूल्स है वो प्रो एडिटिंग का है, दूसरा वाटर रिफ्लेक्शन, तीसरा स्लाइड शो, चौथा आप देख रहे होंगे इसमें प्री स्मार्ट, उसके बाद यहाँ पे मूवमेंट्स, उसके बाद माई एल्बम, फिर एक्सप्लोरर, उसके बाद पिप्स, उसके बाद फेक ट्यून, यानी कि बहुत सारे यहाँ पे आपको टूल्स देखने को मिल जाते हैं। ये सारे टूल्स की मदद से आप एक बेहतरीन फोटो को एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे होंगे आप फेस रेटर भी देखने को मिल जाता है, कलर इफेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे लेआउट्स भी आपको देखने को मिलता है। उसके बाद फिल्टर ग्रिड भी आपको देखने को मिल जाता है इस ऐप में। और भी इसमें बहुत सारे फीचर्स है, जैसे कि फ़ोटो को लॉक करना, स्क्वायर फिट करना या क्रॉप करना, सारा चीज़ आप कर सकते हैं। तो चलिए मैं एक एक करके आपको दिखाता हूँ कि इसमें जो फीचर्स दिए गए हैं उसको हम किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। तो उसके लिए आपको सबसे पहला जो देख रहे होंगे यहाँ पे लिखा हुआ है प्रो एडिटिंग पर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे ही आप प्रो एडिटिंग पर क्लिक कीजिएगा तो आपके गैलरी से कोई एक फ़ोटो आप जो चूज करना चाहते हो उसे आप चूज कर सकते हैं, जिससे आपको एडिट करना हो। तो मैं यहाँ से चलिए एक फ़ोटो को चूज कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने इस फोटो को चूज कर लिया। तो यहाँ पे आने के बाद आप देख रहे होंगे यहाँ पे बहुत सारे टूल्स आपको नीचे में दिख रहा होगा, बहुत सारे टूल्स दिए गए हैं। तो जो सबसे पहला टूल्स है उसका नाम ही है टूल्स। इस पर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे ही क्लिक करूँगा तो देखिए आपके सामने एक वेराइटी ऑफ टूल्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि क्रॉप का, रोटेट का, उसके बाद इसको आप थ्री मॉडल में भी इसको कन्वर्ट कर सकते हैं अपने फ़ोटो को। उसके बाद रिसाइज कर सकते हैं और यहाँ पे कुछ भी ड्रा करना है तो ड्रा कर सकते हैं, मैजिक कटआउट कर सकते हैं। मैजिक कटआउट से जो बैकग्राउंड आपका है वो पूरी तरह से रिमूव हो जाता है। और भी यहाँ पे देख रहे होंगे आपको बहुत सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। आप इसमें से जो भी यूज करना चाहते हैं आप यूज कर सकते हैं। अगर आप लेयर्स लगाना चाहते हैं यानी फ़ोटो के ऊपर भी फ़ोटो लगाना चाहते हैं तो आप सबसे लास्ट वाला देख रहे होंगे यहाँ पे आपको लेयर्स का बटन देखने को मिल जाता है, जिसके माध्यम से आप लेयर भी लगा सकते हैं। तो फिलहाल मैं इस फोटो को थोड़ा सा क्रॉप कर देता हूँ। जो पहला है वो आपको फ्री मिलेगा, जिसमें आप फ्रीली एडजस्ट कर सकते हैं। आप जिस तरह से क्रॉप करना चाहते हो वैसे कर सकते हैं। और अगर आप रेशियो में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप रेशियो में भी इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं। देखिए कुछ इमेज का इस पार्ट को अगर मैं क्लिक करता हूँ, कट करता हूँ, तो देखिए इमेज हमारा कट हो चुका है। और यहाँ पे सारे टूल्स के मदद से आप सारा चीज़ कर सकते हैं। परस्पेक्टिव में मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप अपना मॉडल को चेंज कर सकते हैं, यानी कि कुछ इस तरह से आप बना सकते हैं थ्री टाइप का, अगर आप बनाना चाहें तो अपने इमेज को। इसको आप जिस साइड से रोटेट करना चाहते हैं अपने इमेज को, उस साइड से आप रोटेट कर सकते हैं, जैसा कि आप देख रहे होंगे। ये था हॉरिजॉन्टली। अगर हम वर्टिकली भी रोटेट करना चाहें तो नीचे आप देख रहे होंगे यहाँ पे वर्टिकल पे क्लिक करके आप वर्टिकली भी रोटेट कर सकते हैं अपने इमेज को। तो आप जिस तरह से चाहे उस तरह से आप अपने इमेज को एडिट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ओके कर दे। ओके करने के बाद फिर से सारा टूल्स आ गया जो आपको मैंने बताया है। वहाँ पे आप देख रहे होंगे आपको मैजिक कटआउट का ऑप्शन मिल जाता है, जिसके माध्यम से आप अपने फ़ोटो के बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हैं। तो हमारे केस में इस फोटो में बैकग्राउंड पहले से ही रिमूव था, तो मैं अभी फ़िलहाल नहीं कर रहा हूँ। नीचे की तरफ और भी आप देख रहे होंगे बहुत सारे टूल्स दिए गए हैं, जैसे कि टूल्स के बगल में आपको टूनिंग का एक ऑप्शन दिख जाता है। इस पर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो फिर से आपके सामने बहुत सारे टूल्स ओपन हो जाते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस ऐप में आपको वेराइटी ऑफ टूल्स देखने को मिलते हैं, तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको बहुत सारे टूल्स देखने को मिल रहा होगा। इस टूल्स के मदद से आप ब्राइटनेस को यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं। आप अपने फ़ोटो में जितना ब्राइटनेस रखना चाहते हैं उतना आप ब्राइटनेस रख सकते हैं, यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। उसके बाद कॉन्ट्रास्ट को भी आप यहाँ से सेट कर सकते हैं और करने के बाद यहाँ पे ओके कर दें। उसके बाद आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको कर्व का भी बटन देखने को मिल जाता है, जिसके माध्यम से आप अपने पिक्चर क्वालिटी को काफ़ी ज़्यादा इन्हांस कर सकते हैं, मतलब कि लाइट ला सकते हैं अपने फेस पे, और यहाँ पे ओके कर दें। इस तरह से आप बहुत सारे यहाँ पे टूल्स देख रहे होंगे, सारे का आप यूज कर सकते हैं एक एक करके अगर आपको ज़रूरत हो तो। उसके बाद आप देख रहे होंगे यहाँ पे टूनिंग के बगल में फ़िल्टर्स का ऑप्शन दिख जाता है। यहाँ पे आपको बहुत सारे फ़िल्टर्स भी देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि आप देख रहे होंगे पहला जो फिल्टर्स है वो प्री स्मार्ट का फिल्टर है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर नीचे की तरफ आप देख रहे होंगे बहुत सारे फिल्टर्स आपके सामने ओपन हो जाते हैं। तो अगर कोई भी आप फिल्टर्स यहाँ से अगर आप सिलेक्ट करते हैं तो उसके हिसाब से फ़ोटो कन्वर्ट हो जाता है। जैसे कि देखिए मैंने पहला फिल्टर को ही सिलेक्ट किया तो यहाँ पे आपको एक दो सेकंड का टाइम लेगा, उसके बाद जो आपका फ़ोटो है वो पूरी तरह से कन्वर्ट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे आपको प्री फिल्टर जो था उसमें हमारा फ़ोटो कन्वर्ट हो, हो चुका है, पूरी तरह से एक कार्टून टाइप का हमारा फ़ोटो लग रहा है, जैसा कि आप देख रहे होंगे। तो चलिए अभी फ़िलहाल मैं इसको बैक कर देता हूँ, इसको अभी यूज नहीं करता हूँ। और भी आप यहाँ पे अगर ब्लैक एंड वाइट करना चाहते हैं अपने फ़ोटो को तो आप वो भी कर सकते हैं। और भी आप देख रहे होंगे बहुत सारे टूल्स आपको देखने को मिल जाते हैं इफेक्ट्स का। जैसे कि आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको विंटेज का भी ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप विंटेज पे क्लिक करते हैं तो आपका फ़ोटो कुछ पुराना टाइप का हो जाता है। जैसे कि आप देख रहे होंगे यहाँ पे इफेक्ट हमारा फ़ोटो पे इस तरह से इस्तेमाल होता है। फिलहाल मैं इसको ओके कर देता हूँ और ओके करने के बाद फिर से मैं बैक आ जाता हूँ। और देख रहे होंगे यहाँ पे फिल्टर्स के बगल में आपको पोर्ट्रेट का ऑप्शन मिल जाता है। तो देखिए यहाँ पे पोर्ट्रेट में भी आपको बहुत सारे टूल्स देखने को मिलते हैं। जैसे कि आप देख रहे होंगे यहाँ पे लिखा हुआ है जो पहला वो फेस ट्यून का है, उसके बाद फेस स्माइलिंग का है, फिर बॉडी स्लिम का है। मतलब कि ये सारे बटन को यूज करके आप अपने चेहरे को बहुत ज़्यादा मतलब डिजाइन कर सकते हैं खुद से कि आपका जो चेहरा हो किस तरह से दिखे, स्लिम दिखे या आप जिस तरह से दिखाना चाहते हैं उस तरह से, आपका जो आई का कलर है वो कैसा दिखे, सारा चीज़ आप यहाँ से मैनुअली सेट कर सकते हैं। और भी आप देख रहे होंगे यहाँ पे पोर्ट्रेट के बगल में आपको इफेक्ट्स का और भी बटन देखने को मिल जाता है। अगर मैं इसी इफेक्ट्स बटन पर क्लिक करता हूँ तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको पीआईपी का बटन मिल जाता है। इसमें बहुत सारे मॉडल पहले से बना हुआ रहेगा, उसमें आप अगर अपना फ़ोटो लगाना चाहते हैं तो आप लगा सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसा आता है। तो पीआईपी पे मैं जैसे ही क्लिक किया तो देख रहे होंगे कुछ इस तरह का डिज़ाइन आता है। इसमें आप अपना फ़ोटो को सेट कर सकते हैं और पीछे का जो इमेज है उसको भी आप चेंज कर सकते हैं और उसका जो ब्लर है उसको भी आप एडजस्ट कर सकते हैं जैसा आप करना चाहें। और भी यहाँ पे देखिए तीन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और भी अगर आपको डाउनलोड करना है तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे पहला बटन पे आप क्लिक करके और आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो देखिए जैसे ही मैं डाउनलोड बटन पर क्लिक किया तो यहाँ पे ऑनलाइन रिसोर्स का ऑप्शन आ जाता है, जिसमें आपको बहुत सारे ऑनलाइन रिसोर्स दिए गए हैं। अगर इसमें से कोई भी अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हैं पिप तो आप इजीली इस्तेमाल कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसको कट कर देता हूँ। और भी आप देख रहे होंगे यहाँ पे बहुत सारे टूल्स दिख रहा होगा, जैसे कि डबल एक्सप्लोजर, आपके फ़ोटो पे और फ़ोटो आ जाएगा। इस तरह से मिरर इफेक्ट्स आपको देखने को मिल जाते हैं बहुत सारे। अगर आप अपने फ़ोटो में मिरर इफेक्ट लगाना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं। सारा चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। यानी कि बहुत सारे टूल्स आपको देखने को मिल जाता है, जो भी आप इस्तेमाल करना चाहते हैं आप इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। उसके बाद आप देख रहे होंगे यहाँ पे इफेक्ट के बगल में आपको यहाँ पे डेकोरेट का ऑप्शन आ जाता है। अगर आप डेकोरेट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप अपने फ़ोटो के साथ आप डेकोरेशन भी कर सकते हैं। यानी फ़ोटो को आप जिस तरह से कन्वर्ट करना चाहते हैं, फ्रेम लगाना चाहते हैं तो फ्रेम लगा सकते हैं, बॉर्डर लगा सकते हैं, उसका लेआउट चेंज कर सकते हैं। उसको आप जिस तरह से उसमें आप अगर आप टेस्टर लगाना चाहते हैं तो आप टेस्टर भी लगा सकते हैं। आप देख रहे होंगे डेकोरेट के जस्ट बगल में आपको टेस्ट का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आपको टेस्ट लिखने का भी ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप अपने फ़ोटो पे कोई भी टेस्ट लिखना चाहते हैं तो आप इजीली लिख सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे टेस्ट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप जो भी टेस्ट लिखना चाहें, बहुत सारे फॉन्ट्स भी दिए गए हैं, जिस फॉन्ट्स में लिखना चाहे उस फॉन्ट्स में आप लिख सकते हैं अपने टेस्ट को। उसके पहला जो बटन था वो आप देख रहे होंगे यहाँ पे बबल्स का था। इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो इस तरह से बहुत सारे नीचे बना हुआ टेस्ट आपके सामने आ जाता है। जैसा कि देखिए कुछ इस तरह का, इसको आप एडजस्ट भी कर सकते हैं, जितना बड़ा करना चाहते हैं उतना बड़ा, छोटा जैसा रखना चाहते हैं उस तरह से आप रख सकते हैं।
पहले से यहाँ पे डिजाइनिंग कुछ दिया गया है और अगर और एक्स्ट्रा डिजाइनिंग आपको चाहिए तो आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट, एंडिंग पॉइंट आप दे सकते हैं। इसको जिस तरह से आप एडिट करना चाहें उस तरह से आप एडिट भी कर सकते हैं। उसके बाद आप देख रहे होंगे यहाँ पे टेस्ट के जस्ट बगल में आपको यहाँ पे दिख जाता है फोटोग्राफी का। तो देख रहे होंगे यहाँ पे कैमरा से रिलेटेड बहुत सारे फीचर्स आपके सामने आ जाता है, जैसे कि इमेज को ब्लर करना, लेंस को ब्लर करना, डेप्थ मोड में जाना। यहाँ पे जो भी कैमरा में जो जो फीचर्स दिए गए हैं उसके हिसाब से आप यहाँ पे अपने फ़ोटो को कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि अपाचर वगैरह सेट करना, सारा चीज़ आप यहाँ से अपने फ़ोटो पर सेट करके और एक बेहतरीन फ़ोटो को आप एडिट कर पाएंगे। उसके बाद देख रहे होंगे फोटोग्राफी के जस्ट बगल में आपको यहाँ पे इन्हांस का एक बटन देखने को मिलता है। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर भी आपको बहुत सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि ऑटो मोड। इसमें अगर आप ऑटो पे क्लिक करते हैं तो ऑटोमेटिक सारा चीज़ एडजस्ट हो जाता है। नीचे की तरफ आप देख रहे होंगे यहाँ पे भी बहुत सारे इफेक्ट्स आपको देखने को मिलता है, जैसे कि कलर इन्हांस करना है तो आप कलर इन्हांस भी कर सकते हैं। और लास्ट में आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको आर्ट का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आर्ट पे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे आर्ट्स दिए गए हैं, जैसे कि क्रियोन, उसके बाद कलर लेड पेंटिंग, उसके बाद क्विक स्क्रैच, यहाँ पे बहुत सारे दिए गए हैं, वॉल पेंटिंग या ऑयल पेंटिंग या फायर पेंटिंग, जिस तरह से आप जो भी यूज करना चाहते हैं अपने फ़ोटो पे वो आप यहाँ से इस्तेमाल कर सकते हैं। नॉइज़ का भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अगर आप अपने फ़ोटो में बहुत सारे नॉइज़ लगाना चाहते हैं कुछ इस तरह का तो आप लगा सकते हैं। तो इस ऐप के करीब करीब सारे टूल्स के बारे में मैंने आपको बता दिया। इस ऐप में आपको बहुत सारे टूल्स देखने को मिल जाते हैं, जैसा कि आपने देखा। अगर आप जिस तरह से अपने फ़ोटो को एडिट करना चाहते हैं इस ऐप के माध्यम से आप काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। मैं तो ऐसे ही एक डेमो दिखा रहा था आपको, तो मैंने कोई खास इसमें एडिट नहीं किया, पर आप अगर जिस तरह से एडिट करना चाहते हैं आप उस तरह से एडिट कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि अगर आप एडिट कर लेते हैं उसके बाद अगर आपको फ़ोटो को सेव करना हो तो उसे हम कैसे सेव करेंगे। तो ऊपर आप देख रहे होंगे राइट कॉर्नर में आपको यहाँ पे सेव का बटन देखने को मिल जाता है। इस पर जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए हमसे पूछा जाता है। और नीचे की तरफ आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको दो बटन्स देखने को मिल जाते हैं, एक सेव और एक save and share. Save and share पे क्लिक करिएगा तो आपका जो गैलरी में भी सेव हो जाएगा और अगर आप उसको कहीं शेयर भी करना चाहें तो आप इजीली शेयर भी कर सकते हैं। और जो ये पहला बटन था वो प्योर सेव का था, अगर उस पर मैं क्लिक करता हूँ तो ये सिर्फ आपके गैलरी में सेव होगा। जैसा कि आप नीचे देख रहे होंगे यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है कि आपके गैलरी में फ़ोटो सेव हो चुका है। तो कैसा लगा आपको इस toolwiz photo editing app का रिव्यू? उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा होगा, क्योंकि इस वीडियो में मैंने इस ऐप के बारे में आपको कंप्लीट चीज़ बताई। मैंने आपको बताया कि इसमें आप किस तरह से फोटो को एडिट कर पाएंगे, इसमें कितने प्रकार के टूल्स दिए गए हैं, सारे टूल्स का क्या क्या फीचर्स है, मैंने सारे आपको डिटेल में बता दिए हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर दबा दें, क्योंकि इसी तरह के वीडियो मैं हमेशा आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।